हे गाइस, नमस्ते, प्रणाम। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ जो जहाँ होंगे वहीं स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो क्या कर रहे हैं आप लोग? तो आज का ब्लॉग भी स्पेशली आज मेरे लाइफ से रिलेटेड ब्लॉग नहीं होने वाला है। आज का ब्लॉग जो है मनीषा Sachin के ऊपर ही ब्लॉग है और आज ना रंजना के बारे में और मनीषा के बारे में मैं कुछ बोलना चाहती हूँ और प्लीज़ आप लोग ना अपना राय ज़रूर दीजिएगा। सिर्फ मैं मनीषा और Sachin और जो Prince Raj मॉम या जो भी राज Sachin राज का जो फैमिली है उनको जो लोग पसंद करते हैं या नापसंद करते हैं उनके लिए ही ये कंटेंट हो रहा है। देखिए ना मेरे ओठ पे कुछ हो गया, मुझे पता ही नहीं चल रहा क्या हो गया। अच्छा, इसके बारे में बाद में बात करते हैं। तो आप सबको पता ही है कि Sachin सर और रंजना ने ना मनीषा के लिए पार्टी रखा था, बट एनिवर्सरी रिसेप्शन पार्टी रखा था, यहाँ तक तो सबको पता ही है। अच्छा, इस पार्टी में ना आप लोगों ने मुझे ना अभी मनीषा के बारे में एक चीज़ बोलना है। पहले सारे लोग बोलते थे ना रंजना देखने में सुंदर नहीं है, तो मेकअप का तो एक कमाल आप देख ही सकते थे कल रंजना कितनी अच्छी लग रही थी, सुंदर है। मनीषा नो डाउट सुंदर है। मेरा पहला क्वेश्चन आप लोगों से है, प्लीज़ अगर आप लोग इसका ना रिप्लाई ज़रूर कीजिएगा अगर आप मनीषा को फॉलो कर, क्या मेरे आंखों का प्रॉब्लम है या आप लोगों के साथ भी ऐसा हुआ है, तो इसके बारे में आप ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा। मनीषा ना जितना सुंदर खुद से रेडी हुई थी, जो शादी वाले दिन वो खुद से रेडी हुई थी, इतना जल्दी जल्दी में रेडी हुई थी और बिहार में वो शादी हुआ था, सिवान का एक छोटा सा गांव में हुआ था, वहाँ पर मनीषा खुद से रेडी हुई थी। तो आप लोगों को मनीषा शादी के दिन ज़्यादा सुंदर लग रही थी कि कल जो ये रिसेप्शन हुआ था उस दिन ज़्यादा सुंदर लग रही थी? मुझे तो अपने शादी वाले दिन ज़्यादा सुंदर लग रही थी। और एक मैं बात करने वाली हूँ, पहला मतलब मेरा यही है कि आप लोग प्लीज़ जवाब दीजिएगा कि मनीषा शादी वाले दिन ज़्यादा अच्छी लग रही थी कि रिसेप्शन वाले दिन ज़्यादा अच्छी लग रही थी, क्योंकि मुझे तो नो डाउट मुझे शादी वाले दिन ही अच्छी लग रही थी। आपका चॉइस क्या है आप कमेंट्स करके बताइए। कल उतना ज़्यादा वो रेडी हो गई थी फिर भी वो अच्छी नहीं लग रही थी। मनीषा मनीषा देखने में बहुत सुंदर है इसलिए वो सुंदर लग रही थी, लेकिन जितना सुंदर उसको कल लगना चाहिए रिसेप्शन में उतना अच्छा नहीं लग रही थी। आप लोगों का इसके बारे में क्या कमेंट्स है आप कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और वो अच्छी नहीं लग रही थी उसका एक ही रीज़न है क्योंकि जो उसका हेयर स्टाइल किया गया था ना उसके ऊपर सूट नहीं कर रहा था। तो आप लोग का भी क्या ऐसा लग रहा है या मेरा ही ये प्रॉब्लम है, मुझे ही ऐसा दिख रहा है, तो आप लोग अपना कमेंट ज़रूर बताइएगा। मुझे तो लग रहा है ना अगर उसका hair style open hair style होता, मतलब ओपन में सामने से कुछ दूसरा की होती या फ्रंट मांग की होती या थोड़ा सा इधर से ऐसे ऐसे जो चोटी करते ना वैसे की होती तो ज़्यादा सुंदर लगती। आप लोग का क्या कमेंट्स है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और दूसरा जो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट बात है ना गाइस, ये ये है कि आप लोगों के बाबू प्रिंस, दूसरा बात ये है गाइस कि आप लोगों में से कितने लोग, मुझे ऐसा लगता है या आप लोगों को भी ऐसा लगता है कि मनीषा का ना जो ड्रेसिंग सेंस है दिन पे दिन ख़राब होते जा रहा है। प्लीज़ आप लोग ना इसको निगेटिव में मत लीजिएगा, इस बात को ना निगेटिव मत लीजिएगा, निगेटिव वे से। आप लोगों ने देखा रंजना है ना जो सुबह सुबह जो साड़ी पहनी थी, रिसेप्शन के दिन जो सुबह में उसने साड़ी पहना था पीला वाला, कितना सुंदर लग रहा था गाइस, वो साड़ी भी बहुत सुंदर लग रहा था। उसके पहले जिस दिन पार्टी था उस दिन भी मनीषा ने जो साड़ी पहना था वो ठीक था, लेकिन जब मतलब जो रंजना जो साड़ी पहनती है, ऐसे भी घर में पहनती है, उसका जो ड्रेसिंग सेंस है, देखिए अभी उसको कोई प्रमोशन के लिए साड़ी नहीं मिलता है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा अच्छा साड़ी पहनती है। और जो कल मनीषा ने जो रिसेप्शन में ना आप लोगों को इसके बारे में क्या है, मैं आज छः सात क्वेश्चन आप लोग से करने वाली हूँ। अगर आप सच्ची में मनीषा और Sachin के फ़ैन है ना तो आपके लिए वीडियो बहुत ज़रूरी है और इसका ना जवाब दीजिएगा और मुझे गलत साबित कीजिएगा। अगर मैं गलत हूँ ना तो प्लीज़ आप अपना ना ये देखिए, मुझे यहाँ पे ना कुछ कट कर लिया यहाँ पे, आप लोग ना अपना कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो क्या है, मनीषा जो कल साड़ी पहनी थी गाइस, इतने दिन से ग्रैंड रिसेप्शन पार्टी की तैयारी हो रही थी। आप सच बताइएगा, जो मनीषा साड़ी पहनी थी, दिल से बोलिएगा। देखिए आप भी मनीषा के सपोर्टर हैं, मैं भी मनीषा दी को बहुत पसंद करती हूँ, हद से ज़्यादा पसंद करती हूँ। और जो Sachin राज का जो फैमिली है ना, आज फेमस हुआ है यूट्यूब पर, अगर उन फैमिली को कोई जानता है तो मनीषा की वजह से ही जानता है। चाहे Sachin सर अभी अपना टेक चैनल खोले या प्रिंस अपना चैनल खोले या रंजना अपना चैनल खोले, सारे लोग जो वायरल हुए हैं सिर्फ और सिर्फ मनीषा के चलते ही हुए हैं, क्योंकि मनीषा ने ही उनको यूट्यूब पर लाया है। पहला वीडियो मैं मनीषा को बहुत दिन पहले से देखती हूँ, बीगो पे वीडियो बनाती थी, फिर टिकटॉक पे बनाती थी, तब से मैं मनीषा को देखती हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगती है क्योंकि मेरे ही गांव की है, तो जो भी है बहुत अच्छा बात है। लेकिन आप ना ये बात, मुझे ड्रेसिंग सेंस ना उसका जो इतना देर से देवर कर, पता नहीं उसको क्या हो गया है। तिलक में भी जो उसने साड़ी पहना था ना उतना अच्छा नहीं लगा था मुझे। शादी में जो लहंगा पहना था वो ठीक था, लेकिन कल जो रिसेप्शन में जो साड़ी पहनी थी आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा। इन लोगों को प्रमोशन आता है साड़ी के लिए, इसलिए लोग ख़राब साड़ी पहन ले रहे हैं या मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इतने बड़े टिक मतलब यूट्यूबर, इतने बड़े ये आप खुद देखिए ना, जो नेहा दी है, नेहा दी का साड़ी कितने लोगों को अच्छा लगा, कितना सुंदर सिंपल सिटी में कितनी अच्छी लग रही थी। निकी निकी सुमित सिंह ऑफिशियल वो भी ठीक लग रही थी, लेकिन मुझे मनीषा का साड़ी ना अच्छा नहीं लगा। आप लोगों को कैसा लगा मनीषा का साड़ी? और जो उसका हेयर स्टाइल कर दिया गया था ना, वो ऐसे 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 हो गई थी गई। आपको क्या लगता है इस बारे में? प्लीज़ अपना अपना कमेंट्स दीजिएगा, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, मैं सच बोल रही हूँ। और इतना बड़ा ग्रैंड पार्टी ग्रैंड पार्टी हो रहा है, वहाँ पे सिर्फ यूट्यूबर ही थे, आप लोगों ने नोटिस किया होगा तो सारे यूट्यूबर आ रहे हैं जो एक दूसरे का वीडियो बनाने में ही व्यस्त है। उससे भी हमें कोई लेना देना नहीं है, चलो ठीक है सब आ रहे हैं तो हम लोग सबको देख रहे हैं, हम लोग भी वहीं से हैं। कौन सी किसी रिलेटिव को इसलिए नहीं बुलाया था क्योंकि उन लोग जो गांव में पार्टी किए थे उसमें सारे लोग आ ही गए हैं, तो वहाँ पे फिर बार बार बुलाने का कोई मकसद नहीं होता है। तो उन्होंने सिर्फ यूट्यूबर्स के लिए ही पार्टी रखा था। लेकिन एक चीज़ और बताइएगा, बिहार वाले, यूपी वाले, इंडिया वाले, कहीं इतने सारे यूट्यूबर अगर हमारे घर हमारे फंक्शन में आ जाए ना तो आसपास के कितने सारे लोग देखने के लिए आ जाएंगे। पर पता नहीं ये लोग कौन से इंडिया के किस कोने में रहते हैं, वहाँ पर इन लोगों को कोई पूछ ही नहीं रहा है, सिर्फ घर के लोग मतलब यूट्यूबर ही हैं और एक्स्ट्रा कोई भी नहीं आ सकता है यहाँ पे। चलो ठीक है, जैसी जिसकी। और मुझे किट्टो का भी ड्रेस मतलब स्टाइलिश था, सही था, लेकिन उतना अच्छा नहीं लगा। तो सबसे अच्छा ना आपको किसका ड्रेस लगा? तो मुझे नेहा का ड्रेस ना मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर से जो क्या नाम है उसका, मिष्टी, मिष्टी थी शायद हाँ उसने भी बहुत अच्छा ड्रेस पहना था। तो एक दो लोगों का ड्रेस ना मुझे गोल्डन थीम में अच्छा लगा, बट सबका ड्रेस मुझे बहुत कम ही अच्छा लगा। लेकिन मनीषा को बहुत अच्छा मैं एक्सपेक्ट कर रही थी ना, जैसे क्योंकि देखिए तिलक तो बोल रही थी बार बार मुझे बिहार में हो रहा है तो मैं अपने शौक पूरे नहीं कर सकी, ये नहीं लाई, वो नहीं कर पाई, वो नहीं। तो मैंने ना कुछ ग्रैंड मतलब जैसा सोचा था ना कि मनीषा बहुत अच्छा ड्रेस पहनने वाली है, बहुत कुछ अच्छा करने वाली है तो ऐसा नहीं हुआ। वो चाहती तो गोल्डन कलर का ना सुंदर सा साड़ी, बहुत सारा गोल्डन कलर से सुंदर कोई भी कलर नहीं होता मुझे लगता है, और आपका चेहरा भी पूरा खिल जाता है। तो गोल्डन कलर में ना बहुत सारे मतलब ये अवेलेबल है, वो चाहती तो पहन सकती थी। एकदम ओल्ड फैशन, उसका साड़ी का कोई डिजाइन ही मुझे समझ में नहीं लग रहा था, इतना पुराना डिजाइन का साड़ी और ये ज्वेलरी वगैरह जो भी है। मेकअप तो चलो जिसको अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा, मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। रंजना ठीक लग रही थी, रंजना जो भी साड़ी पहन रही थी सही थे। मुझे ना अभी देखिए बोलना नहीं चाहिए, लेकिन मुझे रंजना से अच्छा ड्रेसिंग सेंस, मनीषा से ना अच्छा ड्रेसिंग सेंस रंजना का लगता है, क्योंकि वो साड़ी बहुत अच्छा अच्छा पहनती है। आप देखिएगा कम पहनती है लेकिन अच्छा पहनती है। तो इस बात से कौन कौन सहमत है मेरे कमेंट्स करके बताइएगा। और मनीषा का ये चीज़ देखिए मुझे भी अच्छा लगा और आपको भी अच्छा लगना चाहिए कि वो मेकअप के लिए अच्छा मेकअप आर्टिस्ट बुलाई थी, सब कुछ अच्छा किया उसने। देखिए जो जैसा है, लेकिन ना मुझे सच में अच्छा नहीं लग रहा था ना मनीषा को इस मेरा उम्मीद ना कुछ ज़्यादा ही मैंने कर लिया था कि आप लोग भी ऐसा किए थे कि मनीषा बहुत अच्छा ड्रेस पहनने वाली है, बहुत अच्छी दिखने वाली है। देखिए उसकी ननद भी ठीक लग रही थी, सभी लोग ठीक लग रहे थे। और आपको ना सबसे अच्छा ड्रेस किसका लगा ये प्लीज़ कमेंट्स में। मुझे तो नेहा दी का ड्रेस ज़्यादा अच्छा लगा। और वो जो मिष्टू, हाँ मिष्टू मिष्टू थी ना जिसने गोल्डन कलर का एक साड़ी पहन रखा था, वो भी बहुत अच्छी लगी। और एक थी वो, नहीं नहीं मिष्टू ने तो शायद वो पहना था ना, क्या बोलते हैं, गाउन पहना था, वो नहीं, एक और है ना, क्या नाम है उसका मैं भूल, स्वाति ना कौन, एक गोल्डन कलर का साड़ी पहनी थी, वो बहुत अच्छी लग रही थी। मुझे किटो का ड्रेस भी ठीक ठाक लगा, कि उतना पसंद नहीं आया, लेकिन मुझे सबसे अच्छा ड्रेस वो नेहा दी का ही लगा, अच्छी लग रही थी, बहुत सुंदर लग रही थी। फिर जो नेहा पाठक आई हैं वो ब्लैक साड़ी पहनी थी, वो भी ठीक था, उनका भी अच्छा लग रहा था। तो आप लोगों को ना किसका ड्रेस सबसे अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों का सोच क्या है और और भी कुछ जानना चाहते हैं तो उसके रिलेटिव में, उनके बारे में, तो कुछ कमेंट्स कीजिए, मैं और ज़रूर बताऊंगी।